Welcome to steno dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। विचित्र है कि जो काम लोगों को सामान्य नागरिक बोध से और सामूहिक ज़िम्मेदारी समझते हुए करना चाहिए, उसके लिए भी सरकार को कड़े कानून बनाने पड़ते हैं। पुलिस को डंडे की भाषा में उनकी जिम्मेदारियाँ समझानी पड़ती हैं। कोरोना संकट के समय चिकित्सा कर्मियों पर हमले की घटनाएँ इस बात का प्रमाण हैं कि लोग अपने अधिकारों के लिए आवाज़ तो बहुत बुलंद करते हैं, पर जब कर्तव्य निभाने की बात आती है तो सहयोग का रुख अपनाना ज़रूरी नहीं समझते। देश के विभिन्न हिस्सों से चिकित्सा कर्मियों और पुलिस कर्मियों पर हमले की घटनाएँ सामने आईं। मुरादाबाद और पटियाला की घटनाएँ सबसे चिंताजनक थीं। मुरादाबाद में जब चिकित्सा दल कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए पहुँचा तो उनकी गाड़ियाँ तोड़ दी गईं। लोगों ने छतों से ईंटें बरसानी शुरू कर दी, डंडों से पीटने लगे। उसमें सारे चिकित्साकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए थे। पंजाब के पटियाला में जब पुलिस अधिकारी ने घर से बाहर निकले व्यक्ति से पास मांगा तो उसने तलवार से अधिकारी का हाथ ही काट दिया था। ऐसी अनेक घटनाएँ देश के विभिन्न हिस्सों में हुईं, जब चिकित्सा दल पर स्थानीय लोगों ने इकट्ठा होकर हमला किया। बहुत सारे अस्पतालों में भी कोरोना संक्रमितों ने डॉक्टरों, नर्सों को गालियाँ दी, उनके साथ बदतमीजी की या हमला किया। इससे नाराज़ भारतीय चिकित्सा संघ यानी आईएमए ने गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री से चिकित्सकों की सुरक्षा के इंतज़ाम करने की मांग की। चिकित्सकों के खिलाफ हुए हमलों के विरोध में आईएमए ने काला दिवस मनाने का भी ऐलान कर दिया था। इसे सरकार ने गंभीरता से लिया और तुरंत महामारी अधिनियम अठारह में संशोधन कर अधिसूचना जारी कर दी। अब चिकित्सा कर्मियों पर हमले को गैर जमानती अपराध बना दिया गया है। इसमें सात साल तक की सजा और पचास हज़ार से लेकर दो लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान है। अगर ऐसे हमलों में किसी संपत्ति जैसे वाहन, क्लिनिक आदि को नुकसान पहुँचाया जाता है तो उसकी बाजार कीमत से दो गुना रकम वसूली जाएगी। ऐसी घटनाओं में घायल होने वाले कर्मियों के लिए मुआवजे का भी प्रावधान किया गया है। सरकार ने चिकित्सा कर्मियों पर हुए हमलों में से 19 मामलों को गंभीरता से लिया है। उम्मीद की जाती है कि इससे लोगों में कुछ भय पैदा होगा और वे सेवारत चिकित्सा कर्मियों के साथ अभद्रता और हमले से बाज आएँगे। कोरोना संक्रमण का चक्र तोड़ना बड़ी चुनौती है, इसलिए जब पूर्णबंदी की घोषणा की गई तो लोगों से घरों में रहने और इस पर काबू पाने के अभियान में लगे लोगों का सहयोग करने, उनका मनोबल बढ़ाने की अपील भी की गई थी। तब तो लोगों ने थालियाँ बजाईं, दिए जलाए थे, पर वे शायद भूल गए कि चिकित्साकर्मी और पुलिस अपनी जान जोखिम में डाल कर उनकी सुरक्षा के लिए ही प्रयास कर रहे हैं। जहाँ भी कोरोना विषाणु के निशान मिलने की आशंका होती है, वहाँ पहुँच रहे हैं, लोगों की जाँच कर उन्हें उपचार उपलब्ध करा रहे हैं। इस अभियान में बहुत सारे चिकित्साकर्मी खुद संक्रमित हो चुके हैं। ऐसे में उनका सहयोग करना अपेक्षित है, मगर हैरानी की बात है कि कुछ लोग गलत धारणाओं के चलते सहयोग तो दूर उन पर हमले करने से भी परहेज नहीं करते। इससे दोहरी चुनौती उत्पन्न हो गई थी। इसलिए अध्यादेश जारी कर सरकार ने उचित ही इस प्रवृत्ति पर काबू पाने का प्रयास किया है। स्टॉप।